दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि हमारे दांत जो है मोती की तरह सफ़ेद हो, कोई भी किसी भी तरह का कीड़ा, किसी भी तरह की गंदगी या पीलापन हमारे दांतों में ना हो। तो दोस्तों, बहुत ही आसानी से घर पर आप किस तरह से अपने पीले दांतों को एकदम मोती जैसे सफ़ेद कर सकते हैं। दोस्तों, इसी का बहुत ही यूजफुल वीडियो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। और ये रेमेडी ऐसी है, अगर आप एक बार इस्तेमाल करते हो तो दांतों से जुड़ी जो भी परेशानियाँ हैं वो सारी की सारी खत्म हो जाएँगी।
देसी दवाई खाओगे, सौ साल जियोगे।
तो चलिए दोस्तों, फटाफट से देख लेते हैं कि इस नुस्खे को कैसे बनाना है। दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा यहाँ पर लहसुन की कली, जिसको मैंने छील कर अच्छे से धुल लिया है। दोस्तों, लहसुन में vitamin C, vitamin B six, phosphorus, manganese, जस्ता, कैल्शियम और आयरन जैसे पोषक तत्व होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, इसमें कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के अलावा थियामिन भी होता है और इसमें आयोडीन, क्लोरीन, सल्फर और एलिसिन जैसे मिनरल्स भी पाए जाते हैं। और ये सब हमारे दांतों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। वैसे देखिए, जो लहसुन होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। जितने भी आपके दांतों में सड़न है वो सारी की सारी इससे गायब हो जाएगी। पीलापन है उसको काटने का रामबाण नुस्खा है। तो एक लहसुन की कली ले लूँगी मैं और उसको इस तरह से बढ़िया से ना बारीक कर लेना है। चाहे तो आप सिलबट्टे पे कर लीजिए या इस तरह से कुचल कर कर लीजिए। दोस्तों, लहसुन के अंदर एलिसिन एसिड पाया जाता है, जो हानिकारक जो बैक्टीरिया होते हैं उन्हें मारने में और दांतों के जो दर्द है उससे राहत दिलाने में काफ़ी मदद करता है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटीऑक्सीडेंट की खूबियां होती हैं। इसका पेस्ट बनाकर दर्द वाली जगह पर अगर लगाएं या लहसुन की कली चबाने से भी हमारे दांत दर्द में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। अब देखिए मैं क्या करूँगी, ये जो लहसुन का पेस्ट है इसको इस तरह से एक बाउल में निकाल लूँगी। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपके दांत मोती जैसे सफ़ेद रहें या कीड़ा वगैरह लग गया है तो अच्छे से उसकी सफाई हो जाए, दांत आपके एकदम चमकदार हो जाएं, जितनी भी बदबू है आपके मुंह से वो दूर हो जाए, तो इस रेमेडी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। अब देखिए अगली जो चीज़ ली है वो दोस्तों मैंने यहाँ पर ली है नींबू। लहसुन आपके दांतों में जितनी भी सड़न है उसको दूर करेगा, जितने भी बैक्टीरिया हैं उन्हें ख़त्म करेगा। साथ ही ये जो हमने नींबू लिया है यहाँ पर, ये आपके दांतों में जितनी भी गंदगी है उसका सफाया करेगा, क्योंकि इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है, भर भर कर होता है नींबू के अंदर, आप सभी लोग जानते हैं। और हम इस रेमेडी में इसे यूज़ करेंगे तो जितनी भी गंदगी है, जितना भी पीलापन है, वो ये खींच कर आपके दांतों से निकाल देगा। दोस्तों, कुछ लोग क्या करते हैं ना, डॉक्टर के पास जाके अपने दांतों की सफाई करवाते हैं। उस टाइम तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन धीरे धीरे सब कुछ लगना हमारे दांतों में शुरू हो जाता है। तो इस रेमेडी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको जितनी भी इस तरह की समस्या हैं सारी की सारी ख़त्म हो जाएगी। अब देखिए मैंने यहाँ पर लिया है नमक, थोड़ा सा ये नमक मैं इसके अंदर डाल दूंगी।
दोस्तों, नमक हमारे दांतों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। काफ़ी सारे टूथपेस्ट ऐसे होते हैं मार्केट में आपको मिल जाएंगे जिसमें नमक होता है। दोस्तों, नमक भी हमारे दांतों की क्लीनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। मसूड़ों में सूजन आ गई हो, मुंह से बदबू आ रही हो, तो ये जो नमक है ना एकदम रामबाण की तरह काम करता है। अब देखिए यहाँ पर अगली जो चीज़ लेनी है वो लेनी है यहाँ पर पेस्ट। तो कोलगेट का ये जो वाइट वाला पेस्ट है ये आपके पास हो, ये जो पाउडर होता है ना कोलगेट का वो आपके पास हो तो आप वो भी ले सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हमें क्या करना है, बढ़िया से यहाँ पर मिला लेना है। जैसे जैसे आप मिलाओगे ना ये हल्का सा फूलेगा सा। ये देखिए इस तरह से लगातार चलाते हुए लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है और अब ये जो पेस्ट है ना बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। अब या तो आप इसे डायरेक्ट अपनी उंगली से कर लीजिए हल्के हल्के से, ठीक है, मसूड़ों पे अच्छे से आपको मालिश करनी है, या फिर इस तरह से आप क्या कीजिए, कोई भी ब्रश हो जो भी आप यूज़ करते हो उसमें आपको इसको लगा लेना है और इसके बाद आपकी दांतों की अच्छे से सफाई करनी है। और दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि हमने इसके अंदर लहसुन मिलाया है तो हमारे मुंह में बहुत ज़्यादा बदबू आने लगेगी। हमने इसके अंदर पेस्ट के अलावा नींबू मिलाया है, नमक मिलाया है, तो बदबू बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। अगर हल्की फुल्की आ भी रही है तो जैसे ही आप कुल्ला करोगे ना वो बदबू भी आपके मुंह से निकल जाएगी। और दोस्तों ये जो लहसुन है ना इसके बहुत सारे फायदे देखिए मैंने आपको पहले ही बता रखे हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, हल्के हल्के से अपने मसूड़ों पर, अपने दांतों पर अच्छे से ब्रश करना है। खासकर उस जगह पे आपको ब्रश जरूर करना है जहां पर कीड़ा वगैरह लगा हो या बहुत ही ज़्यादा आपको लगता है कि पीलापन आ गया है या फिर मसूड़ों में सूजन वगैरह आ गई है। और दोस्तों पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, बस सादे पानी से कुल्ला कर लेना है। आप चाहें तो एक बार पेस्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों दिन में एक बार या दो बार आप इसको इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा और सप्ते में अगर आप करना चाहें तो दो से तीन बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं और यकीन मानिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। आपके जितने भी दांतों में गंदगी है गलत खान पान की वजह से वो सारी की सारी आप देखोगे ना धीरे धीरे करके आपके दांतों से साफ होने लगेगी और आपको मिलेंगे एकदम मोती जैसे सफ़ेद दांत। तो दोस्तों इसको ज़रूर से आप आजमा कर देखिएगा, बहुत ही अच्छी रेमेडी है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। तो इसको ज़रूर से आप बनाइए, इस्तेमाल कीजिए और इसके बाद मुझे ज़रूर से बताइएगा कि इसको जब आपने यूज़ किया तो ये आपको कैसे लगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में से शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलती हूँ फिर से कल नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहिए आपके अपने चैनल से। और आज का ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।